I object milord local advocate ने कहा, जज ने हैमर को टेबल पे पीटा, कलम को कागज़ पे घसीटा और हर बार की तरह ऑर्डर ऑर्डर चीखा। चीख की आवाज़ से पब्लिक प्रोसिक्यूटर चौंक गया। फिर स्वर आया Objection has been confirmed and acknowledged you may proceed advocate ने कहा, मेरे वकील दोस्त पब्लिक प्रोसिक्यूटर साहब शायद भूल रहे हैं जिस वक्त खून हुआ। वारदात के समय मेरा मुवक्किल बाल्टी से पानी निकाल रहा था। बाल्टी को बार बार कुएँ में डाल रहा था। घटना स्थल से बहुत दूरी पर है वो कुआँ। पब्लिक प्रोसिक्यूटर चिल्लाया, अपना ऑब्जेक्शन लगाया। ऑब्जेक्ट के सब्जेक्ट को देखकर जज ने लोकल एडवोकेट को रोका। हैमर को फिर एक बार टेबल पर ठोका। जज ने ऑब्जेक्शन को स्वीकार किया। पब्लिक प्रोसिक्यूटर को भी चौका लगाने का एक बेहतरीन मौका दिया। मौके की नजाकत को देखकर प्रोसिक्यूटर ने अपना पत्ता फेंका। मेरे काबिल दोस्त, उच्च कोटि के अधिवक्ता लोकल एडवोकेट अपने मुवक्किल को बचाने के लिए, निर्दोष और मासूम दिखाने के लिए सरासर झूठ बोल रहे हैं। कहानी में नहीं है दम, एकदम फलूदा बकवास प्लॉट है, जैसे लॉन की सूखी घास और दीपाली का फुसकी बम। मगर उनकी दाद तो देनी ही पड़ेगी। क्या कौड़ी फेंकी है, बेहतरीन चाल है जनाब की। बहुत ही खूब मनगढ़ंत कहानी गढ़ी है। खून हुआ है, कोई मज़ाक नहीं है। मामला है संगीन और जुर्म है गंभीर। बात छोटी नहीं, बहुत बड़ी है। छुरा उनके हाथ में था, रंगे हाथ पकड़े गए हैं जनाब। प्रोसिक्यूटर हैं हम, बहुत पुराने। एडवोकेट साहब अभी नए नए हैं। तूफानों से हम हवा के रुख का ज्ञान लेते हैं, लिहाफ देखकर ही खत का मजलूम जान लेते हैं। सुनकर सरकारी वकील के बहुवचन, अधिवक्ता का खून खोला। M A L L B advocate जज से आकर बोला, मेरा मुवक्किल अभियुक्त को था जानता, था उनको अपने पिता समान ही मानता। प्रॉपर्टी और कार सब कुछ पहले से ही है उसके नाम, उसके पास कत्ल का कोई मोटिव नहीं है। घर के नौकर ने जो दृश्य देखा वो मात्र दृष्टि भ्रम है। अनहोनी घटनाओं का बहुत ही अद्भुत एक क्रम है। नौकर ने सोचा मेरा मुवक्किल अभियुक्त के पेट में छुरा डाल रहा था। समझें इस घटना को मेरे मुवक्किल के दृष्टिकोण से। असल में मुवक्किल मेरा छुरा पेट से बाहर निकाल रहा था।
जज साहब, हर साबुन नहीं होता लक्ष्य है, खून करने वाला कोई और ही शख्स है। जैसे साबुनों में साबुन साबुन है हमाम, इल्ज़ामात सब झूठे हैं जो लगे हैं तमाम। प्रोसिक्यूटर साहब तजुर्बेकार हैं, चावल हैं पुराने। नज़र कमज़ोर हो चली है, केस को असली मुद्दे से भटका देंगे। स्वयं स्वार्थ सिद्ध करने हेतु एक निर्दोष को फांसी पे लटका देंगे। प्रोसिक्यूटर साहब हंसे, फिर ताली भी बजाई, मुस्कुराकर बोले, वाह वाह, क्या दलील पेश की है। अब न्यायाधीश महोदय दोषी और निर्दोष का फैसला कैसे करेंगे? मुलजिम 28 साल का युवा है, कोई दूध पीता बच्चा नहीं, नौकर है घटना का चश्मदीद गवाह। इसलिए बचाने की उसको आपकी तमाम कोशिश है बेवजह। अच्छा हो अब एडवोकेट साहब ये जान लें, असल में अभियुक्त पेट में चाकू डालने से नहीं, निकालने से ही मरा है। कत्ल कर दिया एक बुज़ुर्गवार का इसने बेवजह। जज साहब, सुनाइए इसे कड़ी से कड़ी कोई बहुत भयानक सजा। आँख के अंधों को दिखता सब कुछ हरा भरा है। इस इंसान का खुले घूमते रहना सारी इंसानियत पे मंडराता हुआ बहुत बड़ा खतरा है। जज ने सबकी आँखों में झांका, बगल में टूटी पड़ी हुई कुर्सी की ओर ताका, फिर फैसला सुनाया। ये अदालत पक्ष और विपक्ष की पेश की हुई तमाम दलीलों को देखते हुए सबूत बयानात हर चश्मदीद गवाह और तथ्यों पर गंभीर दृष्टि फेंकते हुए ताज़ीरात दफाए हिंद धारा 302 के तहत मुलजिम को खून के संगीन जुर्म का दोषी करार देती है। न्यायाधीश ने केस को खारिज करते हुए कागज़ पे नीचे ही कहीं एक कोने में अपना सिग्नेचर छोड़ दिया और अंगूठे का ज़ोर लगाकर कलम की खूनी चोंच को तोड़ दिया।